नेहा कक्कड़ के बाद अब उनके खास दोस्त आदित्य नारायण ने भी शादी के बंधन में बंधने का फैसला ले लिया है। आदित्य ने अपनी long time girlfriend Shweta Agarwal के साथ अपना रिलेशनशिप कंफर्म किया और इसी के साथ ही उन्होंने बताया कि वो श्वेता से इसी साल शादी करने वाले हैं। आदित्य और श्वेता पिछले 10 सालों से रिलेशनशिप में हैं और हर रिश्ते की तरह इस रिश्ते में भी काफ़ी उतार चढ़ाव आए थे, लेकिन अब दोनों ने एक दूसरे को अच्छे से जानने के बाद शादी करने का फैसला ले लिया है। आदित्य ने बताया कि मैं श्वेता से फिल्म Shaapit के सेट पर मिला था और हम दोनों के बीच अच्छी बॉन्डिंग हो गई थी। फिर धीरे-धीरे मुझे श्वेता से प्यार होने लगा। शुरू में वह सिर्फ दोस्त बनना चाहती थी क्योंकि हम दोनों ही काफ़ी यंग थे और अपने करियर पर फोकस करना चाहते थे। हर रिलेशनशिप की तरह हमारे रिलेशन में भी काफ़ी उतार चढ़ाव आए। मुझे याद है कि कुछ सालों पहले लोग ये अनुमान लगाने लगे थे कि मेरा और श्वेता का ब्रेकअप हो गया है। इसके बाद श्वेता के साथ बाहर आना जाना मुश्किल हो गया था। मुझे पता है कि रिलेशनशिप में दिक्कतें आती हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि सब खत्म हो जाए। इन दिनों शादियां बहुत जल्दी टूट जाती है, तो हम एक दूसरे को अच्छे से जान रहे थे। इतने सालों के रिलेशनशिप के बाद मुझे लगता है कि अब सही समय है कि हम शादी कर लें। आदित्य नारायण ने आगे कहा, अब ये शादी करने का फैसला महज एक औपचारिकता ही है। आशा है कि इसे भी नवंबर या दिसंबर के महीने में हम अंजाम दे देंगे। मेरे माता-पिता को श्वेता बहुत पसंद है और वह उसे अच्छी तरह से जानते भी हैं। कुछ समय पहले रियलिटी शो इंडियन आइडल के सेट पर आदित्य और शो की जज नेहा कक्कड़ के बीच रिश्ते और शादी की बातों को लेकर काफ़ी चर्चाएं होने लगी थी। इन सब पर आदित्य का कहना है कि नेहा के साथ उनके रिश्ते की बात महज एक अफवाह थी। यह सब एक मजाक था जो शो की पटकथा के हिसाब से चल रहा था, लेकिन लोगों ने इसे कुछ ज़्यादा ही सोच लिया। इन बातों में कोई सच्चाई नहीं थी। आदित्य ने बताया कि वह रोहनप्रीत को भी बहुत अच्छे से जानते हैं और वह एक दूसरे के अच्छे दोस्त भी हैं। नेहा भी उनकी सिर्फ एक अच्छी दोस्त है, इसके अलावा कुछ नहीं। आपको बता दें, आदित्य नारायण की होने वाली पत्नी श्वेता अग्रवाल फिल्म Shaapit में काम कर चुकी है। इसके अलावा उन्होंने दक्षिण भारतीय फिल्मों में प्रभास और किच्चा सुदीप जैसे कलाकारों के साथ भी काम किया है। हम आदित्य और श्वेता को इस नए रिश्ते की शुरुआत के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं देते हैं। और भी लेटेस्ट अपडेट्स के लिए लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें gajab khabre.